He has bought a dozen eggs. इस sentence में हमने कितने eggs की बात की है? A dozen का मतलब होते है 12 eggs. ठीक है? तो अगर हम a dozen की बात करें तो उसका मतलब 12 है. लेकिर अगर इस sentence को थोड़ा सा change करकर बोला जाए और अगर इस sentence को हमें इस तरह से कोओ कि He has bought a baker's dozen eggs. तो इसका क्या मतलब होगा? 12 को represent करता है और अब baker's dozen जो है वो 13 को represent करता है. तो यान रखेंगे अब baker's dozen का मतलब क्या होगा? 13. Thank you so much.